हेलो फ्रेंड्स, हमारे चैनल SJ Hindi recipe में आप सभी का स्वागत है। तो फ्रेंड्स, आज हम एक बहुत ही yummy सी रेसिपी बनाने जा रहे हैं, आप लोगों के साथ में शेयर करते हैं उसको। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। और उसके पहले फ्रेंड्स, अगर हमारा आज का वीडियो थोड़ा सा भी अच्छा लगे तो लाइक करना, शेयर करना, और जो लोग हमारे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलना। तो चलो वीडियो स्टार्ट कर लेते हैं। तो ये हमने लिया है दूध। दूध हमारा ये है 500 ग्राम करीब, फुल क्रीम दूध है आधा लीटर, और थोड़ा सा हमने कटोरी में अलग से दूध लिया है। तो अभी कढ़ाई हम चढ़ा दिए हैं और इस पे डाल देते हैं वही दूध, 500 ग्राम ये दूध डाल देते हैं और गैस करते हैं ऑन, और धीरे धीरे दूध को गर्म होने देते हैं। तो फ्रेंड्स, आज की रेसिपी आप लोगों ने देखी होगी कि बहुत ज़्यादा बहुत ही yummy सी रेसिपी बनाने जा रहे हैं और झटपट बन जाती है, देर नहीं लगती है और खाने में इतनी डिलीशियस होती है, इतनी मज़ेदार। तो दूध हमारा उबलने लगा है, इसको धीमी आंच पे थोड़ा सा पकाएंगे तो ये थोड़ा सा जब करीब थोड़ा सा कम हो जाए, ये खोलने देते हैं इसको, और इस किनारे जो है ना इसके जो मलाई लगती जाती है इसको भी छुड़ाते जाएंगे, और अगर इसकी एक्स्ट्रा में मलाई जमती है तो उसको भी हम निकाल देंगे। और दूध हमारा काफ़ी कम हो गया था, फिर अभी हम डाल देंगे चीनी। तो चीनी ये हमारी 100 ग्राम के आसपास चीनी है, 100 ग्राम से थोड़ी सी ज़्यादा होगी चीनी, क्योंकि मुझे मीठा थोड़ा सा चाहिए था, तो मीठे के हिसाब से मैंने अपने क्वांटिटी चीनी की उसी हिसाब से मैंने रखी है। और जो किनारा लगा है मावा टाइप का वो भी निकालते जाएंगे और चीनी को घोलते जाएंगे, इस तरह से पूरी चीनी घुल जाएगी। तो फ्रेंड्स, आज हम बनाने जा रहे हैं fruit custard, और ये हमने फ्रूट काट लिए हैं। केला है, एक केला काट लिया, थोड़े से अनार हैं छील लिए हैं, अंगूर को भी पीसेस में काट लिया है और एप्पल एक काट लिया है, और ये थोड़ा सा पिस्ता है और काजू हैं थोड़े से गार्निश के लिए। थोड़ा सा हेल्दी बनाना था इसलिए पिस्ता और काजू भी डाल दिया है। और फ्रेंड्स, अगर और ज़्यादा फ्रूट डालना चाहो तो वो भी डाल सकते हो। मेरे पास जितने फ्रूट्स थे जो जिस तरह के थे मैंने वो डाल दिए। और इसमें आप जैसे कुछ भी डाल सकते हो, चेरी डाल सकते हो, कीवी डालो, काले अंगूर डालो, जैसे भी जो भी फ्रूट अगर आपको पसंद हो वो आप डाल दो, या जो आपके घर में उपलब्ध हो उस वक़्त अगर बनाने का मन है तो वो डाल लो। और जो थोड़ा सा दूध हमने कटोरी में लिया था उसको थोड़ा थोड़ा सा कस्टर्ड पाउडर डाल के उसको और घोलेंगे इसमें। चम्मच की सहायता से इसको घोल बना लेंगे, एकदम लम्स ना रह जाएँ, नहीं तो जैसे लम्स रह जाते हैं, गुठली रह जाती है ना, तो वो फिर सही नहीं आएगा। और इसको डाल देते हैं। दो चम्मच हमने, दो बड़े चम्मच इसमें कस्टर्ड पाउडर डाला है इतने दूध में। ये तो छोटी चम्मच है, मैंने दो बड़े चम्मच कस्टर्ड पाउडर लिया है। तो ये हमारा घोल दूध का और कस्टर्ड पाउडर का इस तरह से तैयार हो गया है। तो अब हम क्या करेंगे, दूध हमारा काफ़ी पक गया है, चीनी भी घुल गई है, तो इसमें अब हम थोड़ा थोड़ा करके कस्टर्ड पाउडर डालते जाएंगे। ये जो कस्टर्ड वाला दूध है ना, इसको थोड़ा थोड़ा सा हम डालते जाएंगे। और अगर एक साथ डाल डाल देंगे तो गुठली बन जाएगी, लम्स बन जाएंगे, तो वो सही नहीं बनेगा, हमारा कस्टर्ड जो है ना सही नहीं बनेगा। तो थोड़ा थोड़ा सा डालते जाएंगे और जल्दी जल्दी से इसमें दूध को मिलाते जाएंगे जिसमें लम्स पड़ ना पाएँ। और हमारा जो क्रीमी लेयर वाला है ना, एकदम क्रीम सा जैसे आइसक्रीम होती है ना, बस इसी तरह से इसकी बनाते जाएंगे, दूध को घोटते जाएंगे। तो सारा दूध इसी तरह से थोड़ा थोड़ा करके हम इसमें मिलाते जाएंगे और ये गाढ़ा होता जाएगा। लो फ्लेम है, बिल्कुल ही लो फ्लेम है। तो हमने सारा दूध इसमें जो कस्टर्ड वाला था ना वो हमने डाल दिया है और इसको थोड़ा सा बस एक मिनट के लिए और चलाएंगे। एक मिनट में ही ये हमारा दूध जो है ना कस्टर्ड मिलके इसमें गाढ़ा हो जाएगा, काफ़ी गाढ़ा हो जाएगा ये। तो फ्रेंड्स आप देख रहे हैं ना, ये गाढ़ा होने लगा है और इसको घुटते जाएंगे क्योंकि लम्स बिल्कुल भी नहीं पड़ने चाहिए, नहीं तो जो क्रीम वाला है ना जो वो नहीं मिलेगा हमको जी इसकी। तो इस तरह से देखो ये लगने लगा है। इसको पलट के हम देखेंगे कि हमारा कितना था तैयार हुआ है। तो इस तरह से हम देखेंगे ये बिल्कुल परफेक्ट हो गया है, जमने के लिए तैयार है। तो अभी हम गैस ऑफ करेंगे और इसको जल्दी जल्दी से मिलाएंगे जिसमें और थोड़ा सा बस हल्का सा गाढ़ा हो जाए, और गैस कर देंगे ऑफ। और बस इसको अभी हम रख देंगे थोड़ी देर के लिए इसको ठंडा होने के लिए। तो जब ये ठंडा हो जाएगा तो थोड़ा और ज़्यादा गाढ़ा हो जाएगा।
तो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं इसकी कंसिस्टेंसी कितनी अच्छी हो गई है, एकदम गाढ़ी सी हो गई है। और इसको अभी हम एक बाउल में निकाल देंगे। इसको रूम टेम्परेचर पे आने देंगे, क्योंकि अगर गर्म में फ्रूट्स मिला देंगे तो वो सही नहीं बनेगा, कस्टर्ड हमारा सही नहीं बनेगा। तो सारा जो कढ़ाई से हमने निकाल दिया है एक बाउल में, अब इसको रख देंगे थोड़ी देर के लिए, हल्का सा ये ठंडा हो जाए। रूम टेम्परेचर पे ही ऐसे रखा, रख देंगे। और चार पाँच मिनट के बाद मैंने इसको देखा, ये ठंडा हो गया था और काफ़ी थिक हो गया है, अच्छा गाढ़ा हो गया है। अब ये हमारा फ्रूट मिलाने के लिए कस्टर्ड तैयार है। तो इसमें जो हमने फ्रूट काट के रखे हैं ना, केला, अंगूर, इनको मिला देंगे। अंगूर मिला देंगे, केला, एप्पल, अनार, सभी को थोड़ा थोड़ा मिला देंगे इसमें। तो जब कलरफुल हरा लाल ऐसे दिखता है ना पीले में, तो इसके जो कलर होते हैं ना बहुत ज़्यादा खिल के आते हैं। और थोड़ा थोड़ा सा हम ये पिस्ता और काजू भी थोड़ा सा डाल देंगे, क्योंकि हेल्दी बनाना है तो मुझे फ्रूट ये जो है ना ये इसमें डालने ही पड़ेंगे ये। और फ्रेंड्स, अगर नहीं डालना चाहो तो भी स्किप कर सकते हो, ऐसा कुछ नहीं है कि इसमें ड्राई फ्रूट डालना ही है, तो फ्रूट भी हेल्दी हैं। तो ये हमारा हो गया है बढ़िया सा जम के तैयार। जब इसको अब हम रख देंगे, इस मिक्स कर दिया है, सारे फ्रूट मिक्स हो गए हैं। अब इसको दूसरे बाउल में हम इसको सारा निकाल लेंगे, पलट देंगे और जमा देंगे इसको। इसको हम कम से कम तीन या चार घंटे के लिए फ्रिज में रख देंगे तो ठंडा ठंडा कूल कूल सा हमारा तैयार हो जाएगा fruit custard. क्योंकि गर्मी आ रही है, गर्मियों में तो ये खाने में ही अच्छा लगेगा और अभी त्योहारों का सीज़न आ रहा है, होली आ रही है, तो ये तो बहुत अच्छा लगेगा। तो मैंने एक बार तो पहले ही ट्राई कर लिया, बना लिया। और जब खाने का बच्चों का किसी का मन हो तो फिर बनाना भी चाहिए। और थोड़ा सा इसको डेकोरेशन कर देंगे, थोड़ा सा हमने डाल दिया है अंगूर और जो अनार है ये भी डाल देंगे और इसको रख देंगे। तो ये हमारा तीन घंटे के लिए हमने फ्रिज में इसको रख दिया था, जमा दिया था और जम के कुछ इस तरह से तैयार हो गया है। काफ़ी गाढ़ा हो गया है, अच्छा है, काफ़ी बढ़िया सा जम गया है, बिल्कुल ऐसा लग रहा है आइसक्रीम जैसे।
तो चलो भाई निकाल देते हैं, क्योंकि अब सभी खाने के लिए सभी का मन हो रहा है कि ठंडा ठंडा कस्टर्ड जो है ना, fruit custard खाया जाए। तो चलो भाई खाते हैं। तो फ्रेंड्स, कैसा लगा आज का वीडियो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना और एक बार ट्राई ज़रूर करना मेरे तरीके से, इस तरह से fruit custard ज़रूर बनाना। और अगर आप इसमें और फ्रूट डालना चाहो तो भी डाल सकते हो। थोड़ा सा कटोरी में हम और डाल देंगे। तो चलो मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए thank you, bye.